राम भारत की आस्था है, राम भारत का आधार है, राम भारत का विचार है, राम भारत का विधान है, राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्ठा है, राम भारत का प्रताप है, राम प्रवाह है, राम प्रभाव है, राम नेति भी है, राम नीति भी है, राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विभु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है।
नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं Manoj Verma और हमारा ये विशेष कार्यक्रम है अयोध्या से। श्री राम जन्मभूमि पर भगवान राम का भव्य और दिव्य मंदिर बन गया और इसी के साथ भगवान राम लला मंदिर में विराजमान हो गए। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या के विकास की बात कही और साथ ही राम के विभिन्न स्वरूपों का उल्लेख करते हुए राम की महिमा का गुणगान किया। आइए सुनते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या को लेकर क्या कहा, भगवान राम को लेकर क्या कहा।
आज हमारे राम आ गए हैं। सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आ गए हैं। सदियों का अभूतपूर्व धैर्य, अनगिनत बलिदान, त्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए हैं। कितना कुछ कहने को है, लेकिन कंठ अवरुद्ध है। मेरा शरीर अभी भी स्पंदित है, चित्त अभी भी उस पल में लीन है। हमारे रामलला अब टैंट में नहीं रहेंगे। हमारे लाल रामलला अब इस दिव्य मंदिर में रहेंगे।
मेरा पक्का विश्वास है, अपार श्रद्धा है कि जो घटित हुआ है इसकी अनुभूति देश के, विश्व के कोने-कोने में राम भक्तों को हो रही होगी। ये क्षण अलौकिक है, ये पल पवित्रतम है, ये माहौल, ये वातावरण, ये ऊर्जा, ये घड़ी प्रभु श्री राम का हम सब पर आशीर्वाद है। 22 January 2024 का ये सूरज एक अद्भुत आभा लेकर आया है। 22 January 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं, ये एक नए काल चक्र का उद्गम है। राम मंदिर के भूमि पूजन के बाद से प्रतिदिन पूरे देश में उमंग और उत्साह बढ़ता ही जा रहा था। निर्माण कार्य देख देशवासियों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था। आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है। आज हमें श्री राम का मंदिर मिला है। गुलामी की मानसिकता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट्र, अतीत के हर दंश से हौसला लेता हुआ राष्ट्र ऐसे ही नव इतिहास का सृजन करता है। आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारीख की, आज के इस पल की चर्चा करेंगे। और ये कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं, इसे साक्षात घटित होते देख रहे हैं। आज दिन दिशाएं, दिग दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है।
ये समय सामान्य समय नहीं है, ये काल के चक्र पर सर्वकालिक शाही से अंकित हो रही अमिट स्मृति रेखाएं हैं। त्रेता में राम आगमन पर पूज्य संत तुलसीदास जी ने लिखा है, प्रभु बिलो की हर से पुरबासी, जनित वियोग विपत्ति समनासी। अर्थात प्रभु का आगमन देखकर ही सब अयोध्यावासी, समग्र देशवासी हर्ष से भर गए। लंबे योग से, लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया। उस कालखंड में तो वो वियोग केवल चौदह वर्षों का था, तब भी इतना असह्य था। इस युग में तो अयोध्या और देशवासियों ने सैकड़ों वर्षों का वियोग सहा है। हमारी कई कई पीढ़ियों ने वियोग सहा है। भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रति में भगवान राम विराजमान है। संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दशकों तक प्रभु श्री राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली। मैं आभार व्यक्त करूंगा भारत की न्यायपालिका का, जिसने न्याय की लाज रख ली। न्याय के पर्याय प्रभु राम का मंदिर भी न्यायबद्ध तरीके से ही बना।
अयोध्या में भगवान रामलला का मंदिर बन गया, लेकिन राम मंदिर का संदेश क्या है? अयोध्या का संदेश क्या है? अयोध्या का संदेश सामाजिक समरसता का है। अयोध्या का संदेश वसुधैव कुटुंब का है और ये और ये संदेश राम मंदिर से राष्ट्र मंदिर का है, जिसका उल्लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में कई बार कहा। आइए सुनते हैं राम मंदिर से राष्ट्र मंदिर की जो यात्रा है उसके बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा।
आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन से पूरा विश्व जुड़ा हुआ है, उसमें राम की सर्वव्यापकता के दर्शन हो रहे हैं। जैसा उत्सव भारत में है वैसा ही अनेक देशों में है। आज अयोध्या का यह उत्सव रामायण की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है। रामलला की ये प्रतिष्ठा वसुधैव कुटुंबकम के विचार की भी प्रतिष्ठा है। साथियों, आज अयोध्या में केवल श्री राम के विग्रह रूप की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई है, ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतीय संस्कृति के प्रति अटूट विश्वास की भी प्राण प्रतिष्ठा है। ये साक्षात मानवीय मूल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्राण प्रतिष्ठा है। इन मूल्यों की, इन आदर्शों की आवश्यकता आज संपूर्ण विश्व को है। सर्वे भवन्तु सुखिनः, ये संकल्प हम सदियों से दोहराते आए हैं। आज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मिला है। ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है, ये भारत की दृष्टि का, भारत के दर्शन का, भारत के दिग्दर्शन का मंदिर है। ये राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदिर है। राम भारत की आस्था है, राम भारत का आधार है, राम भारत का विचार है, राम भारत का विधान है, राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्ठा है, राम भारत का प्रताप है, राम प्रवाह है, राम प्रभाव है, राम नेति भी है, राम नीति भी है, राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विभु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है। और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या शताब्दियों तक ही नहीं होता, उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है।
महर्षि वाल्मीकि ने कहा है, राज्यम दस सहस्त्राणि प्राप्य वर्षाणि राघव, अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर प्रतिष्ठित हुए, यानी हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ। जब त्रेता में राम आए थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थी। हजारों वर्षों तक राम विश्व पथ प्रदर्शन करते रहे थे।
प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ-साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंचालक मोहन भागवत जी सहित कई संत महात्माओं ने संबोधित किया। इस मौके पर हर किसी ने अयोध्या के संघर्ष की गाथा का उल्लेख किया, राम की महिमा का गुणगान किया। आइए सुनते हैं किसने क्या कहा।
500 वर्षों के लंबे अंतराल के उपरांत आज के इस चिर प्रतीक्षित मौके पर अंतर मन में भावनाएं कुछ ऐसी हैं कि उन्हें व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं मिल रहे हैं। मन भावुक है, भाव विभोर है। अंततः वह शुभ अवसर आ ही गया जब कोटि कोटि आस्थावानों के त्याग और तप को पूर्णता प्राप्त हो रही है। आज आत्मा प्रफुल्लित है इस बात से कि मंदिर वही बना है जहां बनाने का संकल्प लिया था।
राम राज्य आने वाला है, वो कैसा था? दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं कहू व्यापा। सब नर करही परस्पर प्रीति, चलहि स्वधर्म निरत श्रुति नीति। सब निर्दंभ धर्मरत पुनि, नर अरु नारी चतुर सब गुनी। सब गुणज्ञ पंडित सब ज्ञानी, सब कृतज्ञ नहीं कपट सयानी। राम राज्य के सामान्य नागरिकों का जो वर्णन है, हम भी इस गौरवमय भारतवर्ष की संतानें हैं। कोटि कोटि कंठ उसका जयगान करने वाले हमारे हैं। हमको इस प्रकार के व्यवहार को रखने का तप आचरण करना पड़ेगा।
श्री राम जन्मभूमि पर भगवान रामलला का मंदिर बन गया, रामलला विराजमान भी हो गए, लेकिन रामलला ने किस तरह भारत को जोड़ने का काम किया है, भारत की एकता का संदेश दिया है, ये अयोध्या से निकला है। हर प्रांत ने, राम भक्तों ने भगवान राम के चरणों में कोई ना कोई उपहार अर्पित किया है, भेंट किया है। इस तरह रामलला ने पूरे देश को जोड़ने का काम किया है। कैसे जोड़ने का काम किया है, इसके बारे में विस्तार से श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने बताया। आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा।
पूजन में मानसरोवर, अमरनाथ, गंगा, गंगोत्री, गोमुख, हरिद्वार, प्रयागराज, गोकर्ण, समुद्र का तट कर्नाटक, गोदावरी, अनेक स्थानों से समुद्रों का जल यहाँ आया है। अनेक स्थानों की रज आई है। देश के अनेक स्थानों से सोना चांदी आए हैं, सब यहाँ हैं। उत्तर प्रदेश के एटा जिले से, जलेसर से 24 क्विंटल का घंटा लोगों ने स्वेच्छा से भेजा है। गुजरात के डबगर समाज ने एक बहुत विशाल नगाड़ा बनाकर स्वेच्छा से भेज दिया है। जनकपुर, मिथिला यानी सीतामढ़ी, बक्सर और राम जी की ननिहाल छत्तीसगढ़, वहां से बड़े भार आए हैं। ग्रेनाइट आया है तो तेलंगाना और कर्नाटक से आया है। मंदिर का पत्थर राजस्थान के भरतपुर जिले का है। सफेद रंग का मार्बल ये राजस्थान के मकराना का है। मंदिर के दरवाजों की लकड़ी महाराष्ट्र के वल्लार शाह की है। जिस कारीगर ने मूर्ति बनाई है वो मैसूर के हैं, अरुण योगीराज। अरुण योगीराज की आयु 41 साल है। केदारनाथ में शंकराचार्य की प्रतिमा अरुण योगीराज ने बनाई है। दिल्ली के इंडिया गेट पर सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा अरुण योगीराज ने बनाई है। अब रामलला की प्रतिमा उन्हीं के द्वारा बनाई गई है।
अयोध्या का भगवान रामलला का जो मंदिर बना है और उसे बनाने में परिश्रम करने वाले, अपना पसीना बहाने वाले मजदूरों का, वर्कर्स का क्या कहना है, आइए वो भी आपको सुनवाते हैं। उनके मन के भाव क्या हैं, वो किस तरह अपने आप को राम मंदिर से, राम से जोड़ रहे हैं।
हम तो ये सोच ही नहीं रहे थे कि हमारे की ज़िंदगी में कि हम यहाँ पे प्रभु श्री राम के मंदिर के दर्शन करके या इनके भव्य मंदिर बनाने में हमारा योगदान रहेगा। जब हम यहाँ पे आए तो हम बहुत कोशिश कर रहे थे कि हमको वहाँ पे ड्यूटी मिल जाए। जब यहाँ पे ड्यूटी मिल गई तो हमको ऐसा लगा कि हम यहाँ पे स्वर्ग में आ गए। इतनी खुशी, इतनी अच्छा मेल भाव सबका मिला यहाँ पे सहयोग कि हम एकदम से गौरव उन्नति हो गए।
मेरा मन में भी बहुत उत्साह था कि मैं बहुत प्लांट कंपनी बहुत सा बनाया था और जो है कि आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जो है कि हमें मंदिर बनाने का काम मिला और हम लोग खूब मेहनत करके, और ऐसा नहीं है कि हम लोग फ्री में काम कर रहे हैं, पैसे भी मिल रहे हैं उसका।
जी।
और मुझे काम करने का सौभाग्य मिला जो हम लोग इस मंदिर में खूब मन लगा के काम किए।
रामलला का मंदिर बन गया, लेकिन रामलला के साथ राम और रोटी, यह मुद्दा भी एक महत्वपूर्ण है। अयोध्या में किस तरह का आर्थिक परिवर्तन आ रहा है, लोगों के जीवन में किस तरह के बदलाव हो रहे हैं, इस मुद्दे पर भी हमने लोगों से बात की। आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा।
भगवान विराजमान हो गए। कितनों साल से वो टाट पट्टी में थे और टाट पट्टी से अब मंदिर में विराजमान हो गए। अब खुशी की बात, हर उल्लास से खुशी है। अब जब विकास बढ़ेगा तो रोजगार बढ़ेगा और रोजगार से हमारो सबका रोजी रोटी चलेगी। जितना विकास होगा वो हिसाब से रोजी रोटी बढ़ेगी और विकास कम हो रहा है तो रोजी रोटी कम रहा है, रोजी रोटी सबकी बढ़ेगी।
जी।
फूल माला हो, बिसात खाने की दुकान हो, लकड़ी के सामान हो, लड्डू हो, प्रसाद हो, आज बहुत तेज़ी के साथ लोग उस उस रोजगार में फल फूल रहे हैं। और जो चौरासी कोसी परिक्रमा हम लोगों ने मिलकर स्वीकृत कराया, जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने स्वीकृत किया है, उसके पीछे उद्देश्य भी यही है कि उस चौरासी कोसी पर जब हम पूरे देश के, दुनिया के लोगों को ले जाएंगे तो गांव के लोगों को भी रोजगार उस तेज़ी के साथ उस पर मिलेगा। जगह जगह चाय की दुकान होगी, ढाबा होगा, रेस्टोरेंट होगा, होटल होंगे, जगह जगह फूल माला की दुकान होगी, फ़ोटो की दुकान होगी, ऐसे जगह जगह पांच जनपदों में। और हम तो ये कह रहे हैं, प्रधानमंत्री जी ने पहले भी कहा है कि पूर्वी उत्तर प्रदेश की शक्ल बदल जाएगी, कोई भी नौजवान ऐसा नहीं बचेगा जो काम करने वाला होगा जिसको रोजगार न मिले।
अयोध्या में भगवान रामलला का मंदिर बन गया, रामलला टेंट से निकलकर भव्य और दिव्य मंदिर में आ गए, लेकिन इसके लिए जो सदियों का संघर्ष रहा है, जो सदियों की संघर्ष की गाथा रही है कि राम जन्मभूमि पर भगवान रामलला का मंदिर बने और वो मंदिर बन भी गया, अद्भुत बना है, अलौकिक बना है और अयोध्या ने प्रेम और भाईचारे का संदेश दिया है। तो हमारे इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।
राम भारत की आस्था है, राम भारत का आधार है, राम भारत का विचार है, राम भारत का विधान है, राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्ठा है, राम भारत का प्रताप है, राम प्रवाह है, राम प्रभाव है, राम नेति भी है, राम नीति भी है।
राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विभु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है।